दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Minor demat account के बारे में बात करेंगे। माइनर माइनर मतलब एक ऐसा बंदा जिसकी एज बिलो एटीन है, ठीक है, बिलो एटीन बिलो एटीन जिसकी एज है उसे माइनर बोला जाता है। तो एक माइनर बंदा मतलब अठारह साल से कम का बंदा क्या स्टॉक मार्केट में Demat Account ओपन कर सकता है या फिर नहीं कर सकता है? अगर कर सकता है तो उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी है, क्या प्रोसेस है, ये सारी बातें इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Demat Account होता क्या है। तो दोस्तों Demat Account एक ऐसा अकाउंट होता है जिसमें आप डिजिटल सिक्योरिटीज होल्ड करके रख सकते हो। डिजिटल सिक्योरिटीज में क्या क्या आ सकता है? इसमें शेयर्स आ सकते हैं, ठीक है, शेयर्स आप Demat Account में होल्ड करके रख सकते हो। इसके अलावा म्यूचुअल फंड्स आप Demat Account में होल्ड करके रख सकते हो, इंश्योरेंस आप Demat Account में होल्ड करके रख सकते हो, ई टी एफ रख सकते हो Demat Account में, बॉन्ड्स रख सकते हो। तो इस तरीके की जितनी भी डिजिटल सिक्योरिटीज है वो सारी सिक्योरिटीज आप Demat Account में होल्ड करके रख सकते हो। तो Demat Account एक ऐसा अकाउंट जहां पर आप ये सारी चीज़ें होल्ड करके रख सकते हो। बट मेनली Demat Account में लोग शेयर्स को रखते हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा Demat Account में शेयर्स रखे जाते हैं, ठीक है, बाकी सिक्योरिटीज रखी जाए ना जाए बट शेयर जरूर लोग Demat Account में रखते हैं। अब एज पर इंडियन लॉ, ठीक है, इंडियन लॉ ये बोलता है जो अंडर एटीन है, ठीक है, अठारह साल से कम जो है उनके पास में वोटिंग राइट्स नहीं होता है, ठीक है, उनके पास में क्या नहीं होता है, वोटिंग राइट्स, ठीक है, उनके पास में वोटिंग राइट्स नहीं होता है, ये वोटिंग राइट्स अंडर एटीन के पास नहीं होता है। इसका मतलब वो इलेक्शन में वोट नहीं दे सकते हैं, जब भी इलेक्शन आते हैं तो अंडर एटीन वहाँ पे वोट नहीं करते हैं, ये इंडियन लॉ बोलता है। उनके पास में वोटिंग राइट्स नहीं होता है और साथ ही साथ उनके पास उनके पास में फाइनेंशियल डिसीजन लेने की कैपेसिटी नहीं होती है। इंडियन लॉ ये बोलता है कि जो अंडर एटीन है वो फाइनेंशियल डिसीजन नहीं ले सकते हैं, वो इतने कैपेबल नहीं है कि फाइनेंशियल खुद के लिए फाइनेंशियल डिसीजन ले पाए। बट आज के तारीख में हम देख रहे हैं कि अठारह साल से कम के बच्चे, चौदह पंद्रह साल के बच्चे भी काफ़ी मैच्योर्ड हो गए हैं, ठीक है, फाइनेंस को लेके काफ़ी मैच्योर्ड हो गए हैं, उन्हें पता है पैसा क्या होता है, किस तरीके से मैनेज किया जाता है, कई लोग पैसे को हैंडल भी कर रहे हैं। और वोटिंग राइट्स की हम बात करें तो आजकल की मैच्योरिटी काफ़ी बढ़ गई है, छोटे छोटे बच्चों को भी पता है कि किस पार्टी को वोट देना चाहिए और क्या करना चाहिए, मतलब बहुत कुछ समझने लगे हैं। मैच्योरिटी का जो लेवल गवर्नमेंट समझती है एटीन है, बट अब वो कहीं ना कहीं थोड़ा कम जरूर हो गया है। चौदह पंद्रह साल तक भी लोग काफ़ी मैच्योरिटी, काफ़ी मतलब इसमें काफ़ी सक्षम हो गए सारी चीज़ें करने में। तो गवर्नमेंट को ज़रूर ध्यान देना चाहिए ये जो एज लिमिट है एटीन, इसको कम करने का, ठीक है। अगर गवर्नमेंट एज लिमिट कम करेंगी तो डेफिनेटली जो चौदह पंद्रह साल के बच्चे रहेंगे वो भी Demat Account ओपन कर पाएंगे, उनके पास भी वोटिंग राइट्स वगैरह आ सकता है। अब बट वो गवर्नमेंट पे डिपेंड है। बट आज के तारीख में जो रूल बना हुआ है रूल यही है कि जो अंडर एटीन है, उनके पास में वोटिंग राइट्स नहीं है, फाइनेंशियल डिसीजन लेने की कैपेसिटी नहीं है। और जब Demat Account ओपन करने की बारी आती है, that means financial decision आपको लेना है वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि Demat Account आप ओपन करोगे, वहाँ पे आप पैसे ट्रांसफर करोगे, शेयर को खरीदना है आपको, तो ये फाइनेंशियल डिसीजन लेने वाली बात हो गई। तो उसके लिए माइनर बंदा कैपेबल नहीं है, तो माइनर बंदा डायरेक्टली Demat Account ओपन नहीं कर सकता है। जो अठारह साल से कम है वो डायरेक्टली Demat Account ओपन नहीं कर सकता। बट दोस्तों ऐसा नहीं है कि माइनर बंदे का Demat Account ओपन नहीं हो सकता है, बिल्कुल ओपन हो सकता है, माइनर बंदा भी Demat Account ओपन कर सकता है, बट डायरेक्टली ओपन नहीं कर सकता है, गार्जियन के थ्रू ओपन कर सकता है। उसके जो गार्जियन रहेंगे, जनरली गार्जियन फादर हो सकते हैं, मदर हो सकते हैं, या फिर कोर्ट के द्वारा अपॉइंटेड कोई पर्सन भी हो सकता है, ठीक है। जो गार्जियन रहेगा, गार्जियन के थ्रू माइनर बंदा Demat Account ओपन कर सकता है। वो जो Demat Account रहेगा वो तो माइनर के नेम पे रहेगा, बिल्कुल माइनर के नेम पे Demat Account रहेगा, बट उस Demat Account में फाइनेंशियल डिसीजन जितने भी रहेंगे वो उसका गार्जियन लेगा। कौन से शेयर खरीदना है, ठीक है, पैसे से पैसे से रिलेटेड जो भी मैटर रहेंगे वो उसका गार्जियन ही हैंडल करेगा। शेयर खरीदना बेचना, ये सारे डिसीजन गार्जियन के रहेंगे, माइनर के नेम पे सिर्फ Demat Account रहेगा। फिर दोस्तों आगे जाके जो माइनर बंदा है वो अठारह प्लस का हो जाएगा, ठीक है। ये जो माइनर बंदा है अगर वो अठारह प्लस का अगर हो जाता है आगे जाके, तो ये जो माइनर वाला Demat Account है इसमें गार्जियन का कंट्रोल वहां से हट जाएगा, ठीक है। फिर पूरा कंट्रोल इस बंदे का आ जाएगा जो कि अठारह प्लस का अब हो चुका है। अब सारे डिसीजन वो खुद ले पाएगा। उसके Demat Account में ऑलरेडी जो शेयर है उसे वो बेच भी सकता है या नए शेयर खरीद भी सकता है, तो सारे डिसीजन वो ले पाएगा। जिस तरीके से नॉर्मल Demat Account होता है, नॉर्मल बंदा Demat Account को हैंडल करता है, उसी तरीके से माइनर बंदा भी ये कर पाएगा जब वो अठारह प्लस का हो जाएगा। बट जब तक वो बिलो अठारह है तब तक गार्जियन का ही कंट्रोल रहेगा, गार्जियन ही उस अकाउंट को हैंडल कर सकता है। दोस्तों ये जो Minor Demat Account होता है ये नॉर्मल Demat Account से अलग होता है, काफ़ी अलग होता है। नॉर्मल Demat Account में तो हम इजीली फ्रीली कोई भी शेयर खरीद बेच सकते हैं, कोई वहाँ पे रेस्ट्रिक्शन नहीं होते। बट Minor Demat Account में रेस्ट्रिक्शन होते हैं दोस्तों, ठीक है। आप Minor Demat Account में ऐसा नहीं है कि नॉर्मल Demat Account की तरह इसको ट्रीट करो और शेयर को खरीदी बिक्री कर रहे हो, इस तरीके के नहीं। Minor Demat Account में बिल्कुल रेस्ट्रिक्शंस होते हैं। आप Minor Demat Account में डायरेक्टली शेयर खरीद बेच नहीं सकते हो। जैसे कि माइनर का Demat Account ओपन हो गया, अब इसमें आप डायरेक्टली शेयर बाय और सेल नहीं कर सकते हो, ये Demat Account में रेस्ट्रिक्शंस है। तो अब फिर खरीदेंगे कैसे? Demat Account तो ओपन हो गया माइनर का, अब शेयर इसमें हम खरीदेंगे कैसे? तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, गार्जियन का भी एक Demat Account रहेगा, सेम ब्रोकर के पास में हो सकता है, फिर अदर ब्रोकर के पास में भी हो सकता है। तो गार्जियन का जो Demat Account रहेगा, गार्जियन खुद के Demat Account में सबसे पहले शेयर बाय करेगा, ठीक है। गार्जियन बाय करेगा शेयर खुद के Demat Account में, फिर वो जो शेयर उसने बाय किया फिर उसको वो गार्जियन के Demat Account में ट्रांसफर करेगा, ठीक है। इस तरीके से गार्जियन के इस तरीके से माइनर के Demat Account में शेयर आएंगे। ये एक तरीका रहेगा। डायरेक्टली यहाँ पे शेयर नहीं खरीदा जा सकता है, गार्जियन को सबसे पहले शेयर खरीदना पड़ेगा खुद के Demat Account में, ठीक है।
गार्जियन खरीदेगा खुद के डीमैट अकाउंट में, फिर उस शेयर को वो ट्रांसफ़र कर सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे शेयर आएंगे। और अगर माइनर के डीमैट अकाउंट से शेयर बेचना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, गार्जियन को माइनर के डीमैट अकाउंट से शेयर खुद के डीमैट अकाउंट में लेना पड़ेगा, ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। तो फिर गार्जियन के डीमैट अकाउंट में शेयर आ जाएंगे, ठीक है। फिर उससे वो वहाँ से सेल कर पाएगा। मतलब गार्जियन को खुद के डीमैट अकाउंट में लेके ट्रांजैक्शन करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। तो इस तरीके से माइनर के डीमैट अकाउंट में शेयर आ सकते हैं और जा सकते हैं, डायरेक्टली यहाँ पे बाइंग और सेलिंग नहीं होगी। इसके अलावा I P O I P O जरूर अप्लाई कर सकते हैं। माइनर के डीमैट अकाउंट से I P O की एप्लीकेशन आप जरूर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। माइनर को I P O में शेयर अलॉट हो सकते हैं। फिर उसको बेचने का प्रोसेस वही रहेगा कि गार्जियन को खुद के डीमैट अकाउंट में लेना पड़ेगा और वहाँ से उसे सेल कर पाएगा। और दोस्तों माइनर का डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास में माइनर का बैंक अकाउंट भी होना चाहिए। तो ये Minor demat account open करने के पहले आपको माइनर बंदे का बैंक अकाउंट भी ओपन करवाना पड़ेगा। जो वहाँ पर भी देखते हैं हम कि गार्जियन होता है, ठीक है, गार्जियन के थ्रू ही बैंक अकाउंट ओपन होता है माइनर का। तो वो वाला बैंक अकाउंट भी जरूर लगेगा माइनर के डीमैट अकाउंट के लिए, क्योंकि डीमैट अकाउंट को क्या है कि बैंक अकाउंट से लिंक करना पड़ता है, तो उसमें वही वाला बैंक अकाउंट यूज होगा जो माइनर के नेम पे है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पर अगर आप क्लिक करोगे तो वहां पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी किस तरीके से आप माइनर का डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, क्या प्रोसेस है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहां पर मिलेंगी। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो, क्या under eighteen demat account open कर सकता है क्या। मुझे उम्मीद है ये वीडियो हेल्पफुल आपके लिए रही होंगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। This is Imran Sheikh signing off.